हेलो गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा जो रिलेशनशिप होता है central moments and raw moments के बीच में, आप एक सिंपल तरीके से उन्हें कैसे याद कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि यू ज़ीरो जो होता है वो होता है वन, यू वन जो होता है वो होता है ज़ीरो, तो क्रॉस होता है ये, ये ऐसा रिलेशन होता है। दूसरा यू टू, क्योंकि इसके अंदर टू है तो इसके अंदर दो टर्म्स होते हैं, प्लस माइनस, तो दो टर्म्स आप उतनी साइंस डालेंगे। जब यू थ्री रहेगा तो क्योंकि यहाँ पर थ्री है तो आप तीन साइंस डालेंगे अल्टरनेटिंग, प्लस माइनस प्लस। जब हम यू फोर पर आएंगे तो हम चार साइन डालेंगे, प्लस माइनस प्लस माइनस। अब जब हम यू टू की बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पर यू टू है तो अब यहाँ पर भी आप यू टू लिखोगे और सिर्फ डैश डालोगे। यहाँ पर लास्ट टर्म जो होता है वो कभी यू वन डैश होता है और यहाँ पर टू ही वही नंबर कॉपी होता है और इसका जो कोएफिशिएंट होता है वो होता है one. This is because it is two minus one. In a similar fashion U three में होगा, यू टू का यू टू डैश था, उसी तरीके से यू थ्री का होगा you three dash. Last term में यू वन डैश कंपलसरी रहता है, क्योंकि यहाँ पर थ्री है तो इसके पावर में भी थ्री आएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कोएफिशिएंट टू माइनस वन था, उसी तरीके से यहाँ पर हो जाएगा टू, क्योंकि ये हो जाएगा थ्री माइनस वन, और ये जो बीच में है यहाँ पे आएगा three U one dash U two dash. U three को छोड़ के जो बचता है वो बचता है यू वन और यू टू, तो उन दोनों को आपको मल्टीप्लाई करना है इंटू थ्री। उसी तरीके से यू फोर का अगर आप देखें, यू टू का यू टू डैश था, यू थ्री का यू थ्री डैश था, उसी तरीके से यू फोर का आएगा यू फोर डैश। आखिरी में यू वन डैश रहता ही है, क्योंकि यहाँ पर फोर है तो यहाँ पर फोर आएगा और यहाँ पर आएगा थ्री, क्योंकि वो हो जाता है फोर माइनस वन। इसमें से आपको थोड़ा याद रखना होता है ये दो टर्म्स, यहाँ पर आता है four U three dash U one dash और यहाँ पर आएगा six U two dash U one dash square.